किस अमानात गुफा कस्मिर की बरफिले पहाड़ों की बेच इस्तित है अमानात गुफा में बरब से बने सियुलिंगी पूझा होती है अमानात गुफा को भगवान सियुके प्रमुख धार्वी कि स्थलों में से एक माना जाता है तो चलिकिस मैं आपको बताऊंगा अमानात गुफा से जुड़े ऐसे रहस्यों के बारे में जिनके बारे में आप सायाधी जानते होंगे एस हिंदो की मान्यता है कि भगवान सिव ने अमानात गुफा में ही मापारवती को अमरता का मंत्र सुनाया था और यही वज़ा है कि हिंदो धर्म में अमानात गुफा को इतना अधिक महत्वा माना जाता है हिंदो मानेता के रुसार किसी को भी अमर कथा सुनने की जज़त नहीं थी इसलिए भगवान सिव ने मापारवती को कथा सुनाने से पहले सभी को त्याग दिया था ताकि कोई और अमर कथा ना सुन पाए अमानात गुफा से लगभाग चामरे किलोमेटर दूरी पर इस्तित पहल गाम पहले ऐसी जगह है जहाँ पर भगवान सिव ने रुखकर आराम किया था उन्होंने इसी जगह अपने बैल नंदी को भी छोड़ दिया था नंदी बैल के बीना सिव लिएंग को अधुरा माना जाता है और गड़े जी को उन्होंने महा गुड़स पहार पर छोड़ दिया था इसके बाद पंचे त्रणी नाम की जगह पर पहुँचकर भगवान सिव ने पांचों तत्यों को भी उत्याग दिया था इस माना जाता है कि जब अभवान सिव ने मा पारवती को अमारत्य का मंदर सुनाया था उस समय उस गुफा में उन दोनों के अलावा सिप कभुतरों का एक जोड़ा था कधा सुनने के बाद कभुतर का वो जोड़ा अमर हो गया था और आज भी अमानात गुफा में कभुतर का वो जोड़ा दिखाई देता है अमानात गुफा चारों तरब से कच्ची बर्ब से ढकी होती है लेकिन गुफा के अंदर मौजूद सीवलिंग पक्की बर्ब का होता है और कैसमें आपको बता दू कि यह सीवलिंग पकी बर्ब से किस तरह से बनता है यह आज भी एक रहस्य बना हुआ है माना जाता है कि अमानात गुफा के खोज बुटा मलिक नाम के एक मुचलमान सक्स ने किया था यह सक्स अपनी भेट बक्रियों को इस जगा चरा रहा था उसे समय बुटा की मुलकात एक सादू से हुई सादू ने बुटा को कोईले से भरा एक थैली भेट में दे दिया और जब बुटा घर पहुँचकर उस थैले को खोल कर देखा तो कोईले को सोने के सिक्कों में बदला हुआ पाया इसे देखकर बुटा हैरान हो गया और सादू का धरन्यवाद करने के लिए वो उस जगा दोभारब पहुचा वह पहुचने के बाद उसने सादू की जगा इस गुफ़ा को पाया उसी समय से ये गुफ़ा तीरतिस्थान में बदल गया है अमानाद गुफ़ा में सीलिंग के पास पानी बहता है लेकिन अब दक इस बात का पतर नहीं लगाया जा सका है कि ये पानी आता कहां से है इसके मान्यता है कि अमानाद गुफ़ा 5000 साल पुरानी है और इस गुफ़ा में मौजूद सीलिंग को स्वेंबू कहा जाता है क्योंकि इस सीलिंग का निर्माण खुद से होता है कस्मीर में स्थित अमानाद गुफ़ा करीब 160 फिट लंबी और 100 फुट चौड़ी है गैस क्या आप अमानाद की आतरा कर चुके हो कमेंट सेक्सर में जरू लिखना